हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel future online classes में। आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से पेपर एस टू, जिसमें आपको पढ़ना है संज्ञान सीखना और बाल विकास के बारे में, इसके गेस पेपर को जारी कर रहा हूं, जो कि बिहार डीएलएड एग्जाम 2022 के लिए महत्वपूर्ण है। क्योंकि मैं आपको बता दूं, इसके पिछले वर्ष मैंने गेसिंग किया था, जिसमें से जो है आपको 85 परसेंट क्वेश्चन लड़े थे। इस बार भी जो है उसी पैटर्न को आधारित जो है प्रश्न किए जा रहे हैं, जो कि आपको 85 परसेंट से ऊपर पूरे लड़ने के चांसेस है। मैं आपको बता दूं कि जब आप एग्जाम देकर बाहर निकलेंगे और प्रश्न मिलाएंगे तो आपको ज़रूर लगेगा कि जी सर ने आपने जो क्वेश्चन बताया था वही क्वेश्चन आए थे। तो इसलिए मैं आपको बता दूँ कि जो बच्चे अभी तक कुछ नहीं पढ़े हैं, मात्र ये पैंतीस प्रश्न को कर लेते हैं तो उनका जो है एग्जाम बेहतर चला जाएगा। मैं आपको बता देता हूँ, तो आप बस इस क्वेश्चन पेपर को देखें। मैं आपको बता दूं कि इस क्वेश्चन पेपर में आपको इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो कि टॉपिक से रिलेटेड है, साथ ही साथ आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इसमें अटैच है, क्योंकि बिहार डीएलएड के एग्जाम में प्रीवियस ईयर क्वेश्चन प्रत्येक वर्ष रिपीट करके पूछे जाते हैं। तो चलते हैं अपने प्रश्न के ऊपर। पहला प्रश्न यहाँ पर है, संज्ञानात्मक विकास की जानकारी एक शिक्षक के लिए क्यों आवश्यक है, तर्क प्रस्तुत करें। देखिए, संज्ञानात्मक विकास कहने का अर्थ है कि एक जो शिक्षक है, बच्चों के संज्ञानात्मक विकास की जानकारी होना बच शिक्षक में भी जो क्यों जरूरी है, इसके बारे में आप जानते हैं, तभी तो जाकर जो शिक्षक होंगे बच्चे का अच्छी तरह से उनका विकास कर पाएंगे। इसीलिए जो है शिक्षक को भी जो है बच्चों के संज्ञानात्मक विकास की जानकारी होनी चाहिए, साथ ही साथ किसी की भी संज्ञानात्मक विकास की जानकारी होनी चाहिए। नेक्स्ट आपका दो नंबर प्रश्न है, बाल विकास एक जटिल प्रक्रिया है, इसे उपयुक्त उदाहरण के साथ समझाइए। बाल विकास क्या है, एक जटिल प्रक्रिया है। बाल विकास में बहुत सारे आते हैं, आयाम आते हैं, तो एक जटिल प्रक्रिया है, उसके उदाहरण के साथ जो है आपको समझाना है। तीन नंबर प्रश्न आपका है, बाल विकास में परिवार की भूमिका क्या है, उदाहरण के साथ मतलब स्पष्ट करें। बाल विकास में जो है परिवार की भूमिका क्या है, तो आपने एस वन में भी पढ़ा होगा कि बाल विकास में, सॉरी आपने फर्स्ट ईयर में ही पढ़ा होगा कि बाल विकास में परिवार की भूमिका क्या है। नेक्स्ट आपका है, पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत के शैक्षिक निहितार्थ क्या है। पियाजे के जो संज्ञानात्मक सिद्धांत है उनके शैक्षिक निहितार्थ निहितार्थ क्या है, इसके बारे में आप लिख लेंगे। काफ़ी महत्वपूर्ण यह क्वेश्चन है, यह प्रश्न पूछा ही पूछा जाएगा। नेक्स्ट है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था के विशेष लक्षणों विशेषताओं की व्याख्या करें। देखिए, जो संज्ञानात्मक विकास जिन पियाजे दिया गया है, जी दिए हैं, इसमें चार स्टेजेज है, उसी में से एक स्टेज है जो कि मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, इसी के लक्षण और इसी की विशेषता बताना है कि इसमें बच्चे क्या करना सीख लेते हैं और क्या क्या करते हैं। इसमें आपको पढ़ना है, आपको खुद इसका आंसर ढूंढना है। नेक्स्ट है, जिन पियाजे के सिद्धांत के आधार पर एक पाठ्य योजना सीखने सीखने सिखाने का जो है बनाना है। ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, लगातार दो वर्षों से पूछा जा रहा है कि जिन पियाजे के सिद्धांत के आधार पर एक पाठ्य योजना मतलब सीखने योजना बनाए। अगला प्रश्न आपका है, सामाजिक कार्य यहाँ पर कड़कती, यहाँ पर गलती लिख दिया गया है, यहाँ पर थोड़ी गलती है, मुझे भी क्वेश्चन ये नहीं समझ में आ रहा है। देखिए, सामाजिक कार्य में समाज के विकास में सामाजिक संस्कृति तत्वों की भूमिका का विश्लेषण करें। मतलब सामाजिक कार्य में जो ए, समाज के जो विकास होंगे उसके लिए जो है सामाजिक संस्कृति तत्वों की भूमिका पर विश्लेषण आपको करना है। आगे बढ़ते हैं तो आगे आपका जो है एट नंबर प्रश्न है कि सीखने में परिपक्वता का क्या संबंध है, उदाहरण द्वारा स्पष्ट करें। सीखने में परिपक्वता का संबंध क्या है, उदाहरण के साथ स्पष्ट करें। यह प्रश्न 2021 में पूछा गया हुआ है, आप ध्यानपूर्वक देखेंगे। आगे बढ़ते हैं, प्रश्न को देखते हैं। नाइन नंबर प्रश्न आपका है कि सीखना विकास की प्रक्रिया है, क्या आप इसे इससे सहमत हैं? यदि हाँ तो इसकी व्याख्या करें। सीखना क्या है? विकास की प्रक्रिया है, क्या आप इस बात से सहमत हैं? तो अगर सहमत है तो इसकी व्याख्या करें, यह भी प्रश्न पूछा हुआ है। नेक्स्ट है, बच्चों के विकास में संचार माध्यमों का क्या योगदान है, टिप्पणी करें। यह भी महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके पे, आपके जो है यूनिट टू से है कि बच्चों के विकास में संचार माध्यमों का क्या योगदान है, उसके ऊपर टिप्पणी करना है आपको। नेक्स्ट है, विकास को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक कौन-कौन से है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न। ये प्रश्न जो है प्रत्येक सब्जेक्ट में ही पूछ लिया जाता है। आप देखेंगे तो आपको ये मिल जाएंगे, फर्स्ट ईयर में भी सेकेंड ईयर में भी मिलेंगे कि विकास को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक क्या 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 है। वहाँ पर आपने एफ वन में पढ़ा होगा, एफ टू में पढ़ा होगा, यहाँ पर आपको एस टू में पढ़ना है कि विकास को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक कौन-कौन से, इसके बारे में आप लिख लेंगे। वंशानुक्रम, दोस्त, स्कूल, विद्यालय, परिवेश, परिवार, ये सभी जो कारक है प्रभावित करने वाले कारक है। मानव जीवन में विकास के कौन-कौन सी अवस्थाएं हैं, विश्लेषण करें। देखिए, मानव जीवन में कौन-कौन सी विशेषताएं, मतलब कौन-कौन सी अवस्थाएं हैं उनकी विश्लेषण करना है। बाल्यावस्था, किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, ये सभी के बारे में आप लिख लेंगे। गर्भावस्था, ये सभी के बारे में लिखेंगे, उसकी विशेषता भी लिखेंगे, क्या क्या है, कौन सी अवस्था में क्या होती है। नेक्स्ट आपका है, क्या सीखना और सामाजिक परिवेश एक दूसरे के अंतः संबंधित है, कैसे? क्या सीखना और सामाजिक, सामाजिक परिवेश एक दूसरे के अंतः संबंध है, कैसे, उसके बारे में आपको बताना है। आगे बढ़ते हैं, चौदह नंबर प्रश्न आपका है, सक्रिय होकर सीखने से क्या आशय है, संक्षिप्त व्याख्या करें। देखिए, सक्रिय होकर सीखने का क्या आशय है, संक्षिप्त व्याख्या करना है, आप इसके ऊपर कर लेंगे। ये प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है ये वाला। सीखने में समीपस्थ विकास के क्षेत्र की क्या भूमिका होता है, उदाहरण देकर स्पष्ट करिए। ये भी प्रश्न आपके प्रीवियस ईयर प्रश्न है। सीखने के व्यवहारवादी उपागम की संक्षिप्त व्याख्या करें। सीखने के जो व्यवहारवादी उपागम है इसकी संक्षिप्त व्याख्या करें। मैं आपको बता दूं कि ये सभी का प्रश्न जो है आपको कहीं ना कहीं किसी न किसी बुक में मिल जाएंगे, क्योंकि मैंने बहुत ही सोच समझकर जो है क्वेश्चन को सिलेक्ट किया है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, ये पढ़ लेते हैं तो आपको प्रीवियस ईयर देखने की भी जरूरत नहीं है, सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इसमें अटैच है। मैं पूरा प्रयास करूंगा कि ये सभी प्रश्न का उत्तर मैं पूरा पूरा करवा चुक करवा दूँ।
नेक्स्ट आपका है व्यवहारवाद की आधारभूत मान्यताएं क्या है, चर्चा करें। जो व्यवहारवाद की जो आधारभूत मान्यताएं हैं वो क्या है, उसकी चर्चा करें। नेक्स्ट है आपके सीखने में अभिप्रेरणा का क्या महत्व है। ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सीखने में मोटिवेशन जो होता है, अभिप्रेरणा होता है, उसका क्या महत्व है, अभिप्रेरणा क्या होता है, अभिप्रेरणा के प्रकार क्या होते हैं, ये भी प्रश्न आपसे पूछे जा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं तो आगे इसमें प्रश्न देखते हैं आपको 19 नंबर कि सीखने का अर्थ स्पष्ट करते हुए उनकी विशेषताओं का वर्णन करें। सीखने का अर्थ स्पष्ट करते हुए उनकी विशेषताओं का वर्णन करें। नेक्स्ट आपका है स्मृति के मुख्य प्रकारों का चर्चा करें। मेमोरी कितने तरह के होते हैं इसके बारे में आपको बताना है। यह भी प्रश्न प्रीवियस ईयर में पूछा हुआ है। हम याद कैसे करते हैं, स्मृति का स्वरूप क्या है, उदाहरण सहित स्पष्ट स्पष्ट कर। देखिए हम किसी भी चीज़ को कैसे याद करते हैं, स्मृति का स्वरूप क्या है, उदाहरण सहित आपको स्पष्ट करना है। नेक्स्ट है पुनर्बलन से आप क्या समझते हैं, उदाहरण के माध्यम से समझाइए। पुनर्बलन से आप क्या समझते हैं, उदाहरण के स्पष्ट करते हुए आपको बताना है। पुनर्बलन मतलब क्या होता है, आप समझ गए, री री इन्फॉर्मेंस रिफोर्समेंट कहते हैं इसको। नेक्स्ट आपका है पावलोव और स्किनर, यहाँ पर स्पिनर नहीं होगा, यहाँ पर होगा पा, पावलोव और स्किनर के सिद्धांत के बीच मूलभूत अंतर क्या है, इसके ऊपर बताना है यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। फिर आपका अगला प्रश्न जो है 24 नंबर, स्किनर की सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत की आलोचनात्मक व्याख्या करिए, महत्वपूर्ण प्रश्न है। फिर आपका है संप्रत्यय विकास के गुड संप्रत्यय विकास के गुड मॉडल की संक्षिप्त व्याख्या करें। नेक्स्ट आपका है अवधारणा का तात्पर्य क्या है, गणित शिक्षण में छात्रों को ध्यान आकर्षित करने के लिए आप क्या क्या उदाहरण करें, मतलब क्या क्या करेंगे, उदाहरण देकर स्पष्ट करें। अवधारणा से मतलब क्या होता है, कंसेप्ट। तो ये प्रश्न जो है 2019 में पूछा गया प्रश्न है, 2020 में पूछा गया प्रश्न है। आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे आपको मिल जाएगा। स्मृति में प्रशिक्षण द्वारा उत्पन्न की जा सकती है, इस कथन के व्याख्या करें। स्मृति में परीक्षण द्वारा उत्पन्न की जा सकती है, क्या उत्पन्न की जा सकती है, स्मृति मेमोरी में जो है बहुत सारी चीज़ों को सिखाने के दौरान क्या उत्पन्न, ज्ञान उत्पन्न की जा सकती है, तो इस कथन की व्याख्या करना है आपको। आगे प्रश्न को देखते हैं तो आपका है स्कैफोल्डिंग की व्याख्या करें। स्कैफोल्डिंग की व्याख्या के संदर्भ में अपने शिक्षण अभ्यास के दौरान हुए अनुभवों को लिखें। अपने स्कैफोल्डिंग की व्याख्या के संदर्भ में अपने शिक्षण अभ्यास के दौरान हुए अनुभवों को लिखना, यह भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्या बुद्धि की मापन किया जा सकता है, अपने जवाब में पक्ष में तर्क दे। ये प्रश्न प्रीवियस ईयर में पूछा गया है। क्या बुद्धि में मापन किया जा सकता है, अपने जवाब में, जवाब के तर्क में या पक्ष में जो है तर्क दे। नेक्स्ट है अल्बर्ट बंडूरा के सामाजिक अधिगम सिद्धांत की संक्षिप्त वर्णन करिए, महत्वपूर्ण प्रश्न है। नेक्स्ट है वाइगोत्स्की के सामाजिक समाज सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत का वर्णन करें, ये भी महत्वपूर्ण है। और इसी में प्रश्न पूछा जाएगा कि वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत का शिक्षक के लिए क्या महत्व है, शिक्षक को भी जानना चाहिए वाइगोत्स्की के सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्रीवियस ईयर प्रश्न पूछा गया हुआ है। नेक्स्ट है अनुप्रिया अनुबंधन सिद्धांत पावलोव के शैक्षिक निहितार्थों की चर्चा करें। ये भी जो है मतलब पावलोव के जो नैतिक से जो आपने अनुबंधन सिद्धांत है, जिसमें जो है कुत्ते को मतलब लाड़ के लिए, लाड़ के लिए क्या होता है कि उसको बार बार खाना दिया जाता है, घंटी बजा बजा कर उसके सिद्धांत का वर्णन करा। इसमें आपको पढ़ा होगा, आपने देखा भी होगा, जाना भी होगा। आगे बढ़ते हैं तो आपका जो अगला प्रश्न है, वाइगोत्स्की के सिद्धांत के अनुसार बच्चे के संज्ञान विकास में उनके सामाजिक अधिगम और भाषा की क्या भूमिका होती है। यह महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्रीवियस ईयर पूछा हुआ प्रश्न है। नेक्स्ट है, बच्चों का सामाजिक और सांस्कृतिक संदर्भ उनके सीखने व संज्ञान को प्रभावित करता है, वाइगोत्स्की के वाइगोत्स्की के संदर्भ में व्याख्या करिए। यह भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। पैंतीस नंबर है, अभिप्रेरणा क्या है, इसके प्रकारों की व्याख्या करिए या लिखिए। अब आता है लास्ट में आपका प्रश्न है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर टिप्पणी करें। तो ये वाला जो आप देख लिए, ये इतना पढ़ लेंगे तो आपका सारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। देखिए, प्रगत्यात्मक व्यवहार और समायोजन, ये प्रश्न पूछा हुआ है 2020 में। नेक्स्ट है आपका बहुबुद्धि के प्रकार, संज्ञानात्मक विकास, सामाजिक सांस्कृतिक विविधता तथा बच्चों का सीखना, कृत्रिम बुद्धि, भाषा तथा विचार, सीखने सिखाने की प्रक्रिया में स्मृति की भूमिका, साक्षात्कार विधि, निषद बच्चों के लिए विद्यालय में भौतिक संरचना कैसी होनी चाहिए, सीखने में अभिप्रेरणा, सामाजिक अधिगम का सिद्धांत बंडूरा का, ये वाला तो हम रट ही लेंगे, ये जो नीचे वाले मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ से, सीखने की अभिप्रेरणा, सामाजिक अधिगम का सिद्धांत बंडूरा का, सामाजिक सांस्कृतिक सिद्धांत वाइगोत्स्की का, सक्रिय अनुबंधन सिद्धांत स्किनर का, यहाँ पर स्किनर होगा, यहाँ पर र छूट गया है, अनुक्रिया अनुबंधन सिद्धांत, फिर आपके जीन पियाजे के सिद्धांत और सीखने की, सीखने का एवं सीखने के लिए आकलन, ये भी जो है महत्वपूर्ण है। तो ये सभी जो मैं प्रश्न आपको बताया, टोटल 36 प्रश्न मैंने आपको बताया, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है आपके एग्जाम के व्यू से। तो आप इतना प्रश्न को कर लेते हैं तो आपको एग्जाम में किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। और आपको मैं बता देता हूँ कि आप 80% से ऊपर इसमें लिखकर सही सही आएंगे और आपके 80% नंबर आएंगे। बस इतना प्रश्न को आप कर लेते हैं। मैं पूरा प्रयास करूँगा कि इसका आंसर देने का, मेरे पास समय का थोड़ा कमी है जिसकी वजह से मैं आपका आंसर प्रोवाइड नहीं करा पाता हूं, लेकिन मैं क्वेश्चन भी प्रोवाइड करवा रहा हूं। आप आंसर इसको बुक में ढूंढेंगे, कहीं ना कहीं आपको ये सभी आंसर आपको मिल जाएंगे। आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। तो आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।